फिल्म में हुआ असली रेप पूरी दुनिया में बैन हुई थी ये फिल्म। कई फिल्में ऐसी होती हैं जो अपने दर्शकों के दिलों में गहरी छाप छोड़ जाती हैं, लेकिन कुछ फिल्में ऐसी भी होती हैं जो अपने विवादों के कारण लंबे समय तक याद की जाती हैं। कई फिल्में ऐसी होती हैं जो अपने दर्शकों के दिलों में गहरी छाप छोड़ जाती हैं, लेकिन कुछ फिल्में ऐसी भी होती हैं जो अपने विवादों के कारण लंबे समय तक याद की जाती हैं। 1980 में रिलीज हुई Italian horror film Cannibal Holocaust अपने निर्मम दृश्यों और विवादास्पद कथानक के कारण बहुत चर्चित रही। रग्गेरो देवदातो द्वारा निर्देशित इस फिल्म में नरभक्षी प्रलय से लेकर हिंसा और हत्या के वास्तविक दृश्यों तक सब कुछ शामिल था। फिल्म की बर्बरता इतनी अधिक थी कि इसे कई देशों में बैन कर दिया गया। फिल्म में वास्तविकता को दर्शाने के लिए कई जानवरों की हत्या की गई और असली रेप सीन भी फिल्माए गए, जिससे दर्शकों में भय और आक्रोश फैल गया। इसके अलावा फिल्म की एक्ट्रेस फ्रांचेस्का सियर्डी ने एक सीन के लिए कपड़े उतारने से मना कर दिया था, लेकिन डायरेक्टर के दबाव में उन्हें वह सीन करना पड़ा। शूटिंग के दौरान कई एक्टर्स ने सेट पर ही उल्टियां की और कुछ डिप्रेशन में चले गए। फिल्म की कहानी। फिल्म में हुआ असली रेप पूरी दुनिया में बैन हुई थी ये movie. Entertainment news real rape happened in the film, this movie was banned all over the world. Film की कहानी जंगलों में बसे आदिवासियों पर आधारित थी। कैनिबल हॉलोकॉस्ट का हिंदी मतलब है नरभक्षियों का प्रलय। डायरेक्टर ने फिल्म को यथार्थ दिखाने की कोशिश में हिंसा और क्रूरता के सीन असली में फिल्माए, क्योंकि उस वक्त वीएफएक्स जैसी तकनीक उपलब्ध नहीं थी। डायरेक्टर पर चला केस। फिल्म में हुआ असली रेप पूरी दुनिया में बैन हुई थी ये movie. Entertainment news real rape happened in the film, this movie was banned all over the world. Film के विवादास्पद दृश्यों और निर्मम कथानक के कारण डायरेक्टर रग्गेरो देवदातो पर भी केस चला था। शूटिंग के दौरान की गई क्रूरता और हिंसा ने पूरी दुनिया में सनसनी मचा दी थी, जिसके परिणामस्वरूप फिल्म को कई देशों में बैन कर दिया गया। निष्कर्ष। कैनिबल हॉलोकॉस्ट न केवल अपनी बर्बरता और विवादों के कारण, बल्कि सिनेमा जगत में अपनी अद्वितीयता के कारण भी जानी जाती है। यह फिल्म आज भी डरावनी फिल्मों के प्रेमियों के बीच चर्चा का विषय बनी हुई है, और इसे देखने का साहस जुटाना हर किसी के बस की बात नहीं है।
और भी ऐसी तरह तरह की न्यूज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर क्लिक करें, इससे हमारे आने वाली न्यूज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले।